नमस्ते, इस वीडियो में आप जानेंगे कि एएनएम अपनी एप्लीकेशन में किस प्रकार सत्र को जोड़ सकती है। यह एप्लीकेशन का होम पेज है, जहां होम लिखा है उसी के पास बाईं ओर तीन लाइन बनी है। आपको इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने पर आपके सामने यह पेज खुलेगा। यहाँ आपको एएनएम प्रोफाइल लिखा है, इस पर क्लिक करना है। तो इस प्रकार से जहाँ सत्र लिखा है आपको इस पर क्लिक करना है इस पेज पे, तो सत्र पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपको यदि आपने पहले से कोई सत्र जोड़े हैं तो आपको यहाँ दिखाई देंगे। यदि नया सत्र जोड़ना चाहते हैं तो नीचे लिखे नया रिकॉर्ड खोजे पर आपको क्लिक करना होगा। तो इस तरह से क्लिक करेंगे। यहाँ आपको इस तरह से मैसेज दिखाई देगा कि डाटा को सफलतापूर्वक सिंक किया गया। आपको ठीक पर क्लिक करना होगा। अब आप दोबारा नीचे लिखा है नया सत्र जोड़े, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने पर आपके सामने इस तरह से पेज खुलेगा। यहाँ पर आपको इस जानकारी को भरना है। सत्र से जुड़ी हुई सारी जानकारी आप भरेंगे। इस प्रकार सेशन का नाम लिखेंगे, आंगनवाड़ी का नाम भरेंगे। जो भी आंगनवाड़ी आपने जोड़ी है उन सभी आंगनवाड़ी के नाम आपको इस तरह दिखाई देंगे, तो आप इसमें से चयन करेंगे। अब आता है सेशन का शेड्यूल, आपको यहाँ से चयन करना हो होगा सेशन का प्रकार। अब पूछा गया है वार्षिक प्लान, आप इस पर क्लिक करेंगे और दी गई लिस्ट में से चयन करेंगे। प्रत्येक माह या फिर प्रत्येक दो माह में जो भी आपका रहता है सेशन, आप उसका चयन करेंगे। किस सप्ताह में है आप इस पर क्लिक करें और इस तरह से उसका चयन करें। किस दिन में आप इस पर क्लिक करें, यहाँ से आप चयन करें और नीचे लिखे गए सेव बटन पर क्लिक करें। तो ये जो भी जानकारी आपने भरी है उसे एक बार चेक कर लें कि वो जानकारी सही भरी है आपने। पूरी जानकारी सही से भर देने के बाद नीचे लिखा है सेव, आप इस पर क्लिक करें। क्लिक करने पर आप देख सकते हैं जो बाना खुर्द आपने अभी जोड़ा है इस तरह से उसकी पूरी जानकारी आपको दिखाई देगी। तो इस प्रकार एएनएम द्वारा जोड़े गए सत, सभी सत्र की सूची संबंधित आंगनवाड़ी व गांव के नाम के साथ इस प्रकार दिखाई देगी। धन्यवाद।